आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एक माइक्रोस्कोप है जो कि एक कॉइन पर हमने फोकस कर रखी है, वो कॉइन किसी बीकर के बॉटम के नीचे है, ठीक है। अब क्या कि हमने जो माइक्रोस्कोप है उसे एक सेंटीमीटर से ऊपर कर दिया रेज, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन है कि हम उसमें कितनी डेप्थ तक वाटर पोर करें बीकर में कि कॉइन दोबारा फोकस में आ जाए, ठीक है। तो पहले हम समझते हैं क्या है। तो इसमें क्या है कि मान लो यहाँ पे ये हमारा बीकर है, ठीक है, और यहाँ हमारा कोई एक कॉइन पड़ा है, ठीक है, और ये हमारे कोई माइक्रोस्कोप है, ठीक है, जिससे हम उसे देख रहे हैं। तो अभी इसका फोकस है, ठीक है, ये कुछ भी हाइट होगी हमें नहीं पता, लेकिन ये इतनी हाइट पे इसका फोकस कोई एच हाइट होता है। अब क्या कि हमने एक सेंटीमीटर अप कर दी, ठीक है, यानी कि ऐसे हमने अब जो हमारी माइक्रोस्कोप है वो एक सेंटीमीटर अप कर दी, ठीक है। ये तो अब जो होगी हमारी हाइट इसमें एक सेंटीमीटर और जुड़ गई। तो हमें क्या करना है, दोबारा फोकस करने का क्या मतलब है, हमने इसमें कुछ वाटर पावर किया, ठीक है, तो दोबारा फोकस होने का मतलब है कि अब जो इसकी अपरेंट डेप्थ से दिखेगी, क्योंकि पहले तो सीधे देख रहे थे, अब हम क्या वाटर से देख रहे हैं, तो वो अपरेंट डेप्थ अगर एक सेंटीमीटर ऊपर दिखे तो फोकस दोबारा बन जाएगा, क्योंकि केवल एक सेंटीमीटर ऊपर किया हमने माइक्रोस्कोप को, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इतना वाटर इसमें पोर करना है कि जो अपरेंट डेप्थ है वो एक सेंटीमीटर ऊपर उठ जाए, ठीक है। तो वाटर का हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है mu equal to four by three, और अपरेंट डेप्थ का एक फॉर्मूला होता है, तो मान लो अपरेंट डेप्थ अगर डी डैश है तो D dash equal to actual depth यानी डी अपॉन म्यू, ठीक है। तो एक्चुअल डेप्थ हमारी क्या होगी, जो जितना हम पानी भर रहे हैं, ठीक है, जिसे हम डी मान रहे हैं, ठीक है, और म्यू हमें दिए गए, तो हमें बेसिकली करना क्या है कि जो एक्चुअल डेप्थ हम भर रहे हैं और जो अपरेंट डेप्थ आनी है उनमें एक सेंटीमीटर का अंतर हो, ठीक है, तभी एक सेंटीमीटर ऊपर दिखेगा और जिसमें और फोकस बन जाएगा हमारा। तो हमें करना क्या है, हमें करना है D minus D dash is equal to one, ठीक है, वन सेंटीमीटर, ठीक है, और हम डी डैश की वैल्यू रख देंगे इसमें, क्योंकि अपरेंट डेप्थ का ही फार्मूला होता है, तो D minus D by mu is equal to one, ठीक है, इसमें डी कॉमन ले लेंगे हम, तो one minus one upon mu is equal to one, ठीक है। तो क्या बना, D mu minus one is equal to mu, ठीक है, और अगर म्यू की वैल्यू रख दें, डी की वैल्यू हमें निकालनी है तो mu upon mu minus one. ठीक है, म्यू की वैल्यू में क्या दे रखी है फोर बाई थ्री, यानी कि four by three upon four by three minus one. ठीक है, ये क्या बनेगा हमारा four by three upon one by three, यानी कि वन, सॉरी यानी कि फोर। तो हमारी डी की वैल्यू आ गई फोर सेंटीमीटर, यानी कि अगर हम फोर सेंटीमीटर तक इसमें वाटर भर दें तो हमारा जो एपरेंट डेप्थ है वो एक मीटर ऊपर आ जाएगा और दोबारा एक सेंटीमीटर ऊपर आ जाएगा और दोबारा फोकस बन जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी फोर सेंटीमीटर। ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।